आज हम आप लोगों को दिखाएंगे बॉर्दोक्स मिक्स्चर प्रिपेरेशन कैसे करते हैं तो इसके लिए हमें पहले 100 ग्राम यानि 100 ग्राम लाइम की जरुरत परेगे तो आप देख सकते हैं हम वेंग मेशिन के जरीए कैसे लाइम की बजन नाप रहे फिर हम लोगों को वही वेंग मेशिन के जरीए 100 ग्राम यानि 100 ग्राम कॉपर सल्फेट यानि तूते की जरुरत परेगे यहाँ पे भी हम लोग 100 ग्राम कॉपर सल्फेट ले लेंगे फिर इन कॉपर सल्फेट और लाइम को अलग-अलग दो बाल्टियों में 5 लीटर पानी के साथ अच्छी तरसे मिलाएंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग एक बाल्टि पे 100 ग्राम कॉपर सल्फेट पाच लीटर पानी के साथ एक बैम्बू स्टीक के जरीए अच्छी तरसे मिला रहे और फिर दूसरे बाल्टि पे 5 लीटर पानी के साथ हम लोग 100 ग्राम लाइम यानी चूना को बिलकुल उसी तरीके से एक दूसरे बैम्बू स्टीक के जरीए अच्छी तरह से मिला रहे है फिर अच्छी तरह से मिलाने के बाद कॉपर सल्फेट वाले सल्यूशन को लाइम सल्यूशन में अच्छी तरह से और धिरे धिरे बाल्टि के जरीए डालेंगे और धिरे धिरे बैम्बू स्टीक के जरीए हिलाते रहेंगे याद रखिए आप तब तक हिलाते रहिएगा जब तक ये दोनों सल्यूशन एक दूसरे के साथ अच्छी तरह से मिलना जाए फिर अच्छी तरह से मिलाने के बाद पी एच पेपर से हम लोग इसका पी एच टेस्ट करेंगे हम लोग को देखना परेगा ताकि पी एच हमेशा सेवन यानी साथ की तरफ रहे यानी नीट्रल रहे अगर इसमें पी एच नीट्रल नहीं रहेगा तो हम इसको यूज नहीं कर सकते ये है कुछ मेरिट्स और डिमेरिट्स ये है कुछ जरूरी प्रिकॉर्शंस जो आप यूज कर सकते है ये बॉर्दक्स मिक्स्चर स्पेशली रूट्विल्ट के लिए यूज किया जाता है आप देख सकते हैं इसमें रूट्विल्ट के सिम्टम्स जब आप bordox mixture application करेंगे तब इसमें root wilt के बिमारी खतम हो जाएगा आपका ये bordox mixture citrus kanker के लिए भी यूज़ किया जाता है और आप इस bordox mixture को citrus spray के जरिए भी यूज़ कर सकते हैं